नमस्कार बहुत स्वागत है आपका हमर 36 गड के स्खास बुलेटिन में खबरों के साथ मैं हूं रीनु यादफ सबसे पहले बात करेंगे बरस रही आफ़त की राजिनान गाउं में बारिश में सड़क और पुल बह गए और आप ये देखिए कि मानपुर ब्लॉक मुख्याल बहा दिया है और यहां से अब जो एक जगे से दूसरी जगे का संपर्ख है वो पूरी तरीके से कट चुका है राजनान गाउं की ये तस्वीर आप देख रहे हैं जहां बारिश में बह गई सड़क और पुल मानपुर ब्लॉक मुख्याले से कई गाउं का सूट टूटा सं संपर्ख नैशनल हाइवे 930 पर पूल और सड़क बह गई आवजा ही पुरी तरीके से बंद हो चुकी है पुल ही बह गया जो सड़क थी वो पूरी बह गई है एक जगे से दूसरे जगे का जो संपर्ख है वो पूरी तरीके से कट चुका है मानपुर ब्लॉक मुख्याले स कई गाउं का संपर्ख तूट चुका है नैशनल हाइवे 930 पर पूल और सड़क बह गई है तस्वीर आपको दिखा रहे हैं तो देखिए एक दो बारिश में ही ऐसे हालात हो गई है कि गाउं के गाउं एक जगे से मटकर रहे गई हैं और शेरी शेत्रों से संपर्ख पुर ही पूरा बह गया है और पानी का बहाव इतना ज्यादा कि सड़क और पुल भी इसमें बह गई है तो आवाजाई परी तरीके से बारित हो रही है लोगों को अगर जरूरी कामों से भी एक जगे से दूसरी जगे कहीं जाना पड़ा तो कितनी मुश्किलों का सामना उन्हें करना पड़ रहा है और संबादाता राकेश यादव जुड़ें राकेश नैशनल हाइवे 930 के पास सड़क और पुल बह गया पानी का इतना तेज बहाव था कैसे हालात हैं लोग किस तरीके से मानपर ब्लॉक मुख्याले से कई गावों का जो संपर्क तूड़ गया है वो तेज बारिस के कारण ये बह गया है और लोगों को ब्लाक मुख्याले तक जोड़ने के लिए सड़क को बनाया गया था इसके बह जाने से लगबख दो दर्जन से जो अधिक गाव हैं वो प्रभावित होंगे कहीं न कहीं हैं 20-25 किलोमेटर का सफर अलग शे जो तैय कर कि आना पड़ेगा दूरी जो है वो ये बढ़ जाएगी ब्लाक मुख्याले आने के लिए और वहीं आपको बताना चाहूंगा कि 930 में एक और कुरकोटीगर के जगा है वहां सड़क भी बह गई है तो कहीं न कहीं इस छेतर के जगाओं हैं वो सीधे से मुख्याले के संप खड़ी हो गई है और लगातार मौलामानपूर छेतर में बारिस हो रही है जिसके कारण यह स्थिती बनी हुई है और सड़कें और जो एप्रोच पूल है वो बह चुकी है बिल्कुल बहुत शुक्रिया आपका जानकारी के लिए राकेश और आप लगातार नजर बनाके र प्रान मुख मतरी क्या कुछ कहने सुनते हैं प्रागों में निवेश को लेकर ये कॉन्क्लेव बुलाया गया है जवलपुर में रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव जिसमें मुख मंतरी डॉक्टर मोहनयादव अभी सभी को संबोधित करने वाले हैं तो कॉन्क्लेव का शुभारम हुआ है 3500 से जादा निवेश्या किसमें शामिल होंगे ऐसी जानकारी है और उद्योग पतियों विबन उद्योग संगों के प्रतिनिधियों और प्रमुख विदेशी प्रतिनिधियों साइथ 3500 से अधिक उद्योग जगत की प्रमुख हस्तियां इसमें शामिल है मुख्रमंत्री डॉक्टर मुहान आदव साथ सदी के कायों का बच्वली उद्घाटन का रुद्योग पतियों से वन टू वन चर्चा भी करने वाले हैं और अभी वो सभी को इस कॉनक्लेव को लेकर ब्रीफ करेंगे संबोधित करेंगे और यह देखे संसकार धानी में यह दूसरा रीजनल इंडस्ट्री कॉनक्लेव हो रहा है और आर आईस्ती इसको आई जीत कर रही है किनारे संसकार धारे जवलपूर में आजकी महत्कुन इंडस्ट्री कांक्लेव में इसकार का रिस्पांस मिला है मुझे अत्यनत प्रसनता है कि जवलपूर के अंदर हमारी आसास से ज्यादा अनुकूलता निवेश्कों ने दिखाई है सबी सेक्टर में जो जो हमने सामने प्रस्टूत किया है हर सेक्टर में उत्सा उमां के साथ लोगोन निवेश्क के लिए सुझाओ तो सुने ही सुने उनकी दरब से इंट्रेस्ट दिखाया है लगबग मैं आज ही इस कांक्लियों के माद्यम से बतना चाहूंगा कि हमारे अपने अभी तक कि हमारी जो सम्मीड हुई हो उसता रिकार्ड या घुटा है खास करके जबलबुर्ग इस कांक्लियों में 265 और धुगी खिताईयों को 340 एकड़ मुमी के आवंटन के आसे पत्र दिये टेश्ट प्रडेस में कुल 17,000 प्रोड के लिवेस आ रही हाँ उसके प्रस्ताव एकडर से फाइनल प्योवेर हमको प्राग दूए है प्रडेस की सुनसट पुद्धोई प्राइयों के लोकारपण भूभी पूजन के साथ यह इसी का एक हिस्सा था कि हमने जहाज कांक्यों करेंगे रिजनल मही पर जो अंडेस्टिल बेड एमाट पोस्धनातल पर लोकारपण या भूभी पूजन होना चाहिए मुझे इस बार की प्रसंदता है कि लगभग सुनसट एकाईयों के माट्यम से हमारे प्रदेश भर में सभी अंचर पे एक साथ पचास सेरा इकाईयों को भूभी पूजन होआ और पक्षी सेरा इकाईयों का लोकारपण होआ और उसमें टूरे संपर के माद्यम से हमने संपर भी किया चब्जा भी गी जिसमें चार इकाईयों में अकेले पांत्सो चार अजार पांत्सो लोगों को यह इकाईया रोजडार देगी और जो आज इनका भूभी पूजन लोकार पटवा हूं में लगवत 1530 क्रोंप्रे का निवेस पूमें आज हुआ है मुझे इस बात की प्रसंदत आए कि आज जो यहां हमारी अपनी इस काल्फियों के जो संभिद हुए उसमें रक्षा उपकरण निर्माट से तुड़ावा बड़ा एक नया हमारा डेवेप्मेंट हुआ है जिनके बीच में असोग लिलेंड और आंस विकल निगम करना होगा ठेंग के निर्माट को अभी तक तो गन के इतनाते से जानती थी लेकिन आम यहां खेंग को भी बने बने जाएंगे इसी के साथ साथ स्टार्ट अप का काफी लोगों ने रुची लिए मतले सटाबरा इंडिया स्वीट फंट के मादम से आज बारा स्टार्ट अ को अलग से रासी लगबग एक परोड़ की दिया ही है छे देशों ने अलग अलग धंसे इस पूर्य आज की सम्मिट में भाग लिया ताइवान मलेसिया युके लिधी पोस्टारिका और इंडोनेसिया पंद्रा राचों निवेसक अलग अलग ताट्यों से पंद्रा राचो अलग अलग प्रकार के सेंटरल सेशन भी हुए इसमें उद्धोपतियों और अनिगारियों के साथ सिदा सुबाद हुआ और उन्तों निवेस के प्रस्ताओं लेने देने में मददगार हुए लग पक चार जार से अलग पती भागी होने हैं इसमें पूरे आईजन में इसमें मंच पे लोग बता रहा थे 90% से ज्यादा लोग जो देजबर से आये तो जमलपुर पेली बार आएं और आने के वाद उन्हें इसमस्थान की खूट सूर्थी आसपास के रमणे की स्थान प्रेटन के केंद्र सबकी जानकारी भी और दुबारा परिवार से आने की यह हमारे प्रेटन को बढ़ावा देने के मुझ्टी से भी और हमारी संस्काव दाने की जो हमारे अरफने के नीचे गल्पुरा थी के देश के अंदर हमारी इस सक्मत्वर की अधुती पहचान वारी नगवी को और इससे पहचान मिले यह बड़ी बात हुई है एक सरकार के सब्सक्राइब के लिए और आपको बताना चाहूं है एक स्किल डेवलेप्मेंट का सेंटर की होश्ट ना हुने की है जिस तो बड़े प्रेमाजर पर लोगों को यले ट्रहीं मिलेगी और उससे रोजगार का केंद्र बनेगा यह दो सेंटर बनाएं आएंगे मूलता एक से सब्सक्राइब किया जाएगा ताकि रेटिमेंट्स गार्मेंट्स के और टेक्स्टाइल इंडस्ट्री में काम करने वाले भाई-बैन इसके प्रसंदता आए इसके अलावार इसी स्थान पर जहां हम बात करना है यहीं पर हमने और इस पर लेकिन से आएटी से जड़े लोगों को रोजगार मिलेगा जो हमारा उपर बनावा अडिटोरियम या फूटल का पार्ट को लगा जाएगा लेकिन से इस बहुत अटी पार्क के मात्यूं से आइटी से लोगों को रोजगार मिलेंगा ये जबलबूर्णा एक बहुत बड़ा अपने आप से नया सिप्तर प्रदबूगा आज जो प्रमुख निलेस प्रस्ताव पास दरे पास आये हैं और इसको बहनी किया है मैं कुछ उतके उल्ले इतनी बात बताना चाहूंगा हमारा बेजनाथ गुरुप लोगों को का ये चिंदवाडा में इसका प्रोजेक्ट लगने वाला है इसी प्रकार से रमनिक पावर माइन सिंग मिन्रेल्स का ये फेरो एलाई का ये बाला घाट में हगेगा एक हिंडल पर सिमेंट का बड़ा प्रांट आने वाला है शुराज शु सुंतर स्थानों के भी यही से बेट करके कुछ भॉपाल के जबलबूर के इंदोर के दमों के ऐसे अलगर ऐसे डिफेंस का ये एवी एनल गूप के डिफेंस के क्युप्मेंट बनाने का काम करेगा ये अलगर छेस्सो क्रोड़ों के निवर्स इसमें लाएं 900 लोगों को र उसर मिलेंगे इसमेंए फिर्वार्मा संव कंपनी द्वार 159 को कई जायर इसमें 111 लोगों को रोजघार मिलेगे कि मैं अमिद करनाओं कि इसमें अजकन आज के इस्टार ही त सदवर धायरिक सिनन लाय का सि सांसों से धीडिक dham पतियों के साथ one to one चर्चा के लिए बंद्रा राज्यों से निवेश सका है पांच सेक्टरल सत्र कियेगा जिसमें डिफेंस खनीज खनीज खननका छेत्र क्रसी खादिप संस्क्रट पस्तुर्टो डेरी परेटर इसी के साथ साथ बोल मेज इस तीन केर्चा हुई है जिसमें रक्षा छेत्रों से निवेर्स करने को अगया जाए कि फार्ट करना है क्येशल जिसमें रक्षा छेत्रों से जुड़ेवे सास्की और आसास्की दोनों से ओक दरखेंस साथ इसे के साथ हमारे आज पार्टन पेस्ट लगों 40% हमारा यहां से एक्सपोर्ट होता है यह बाहर जालता है अन्य राजयों नहीं तो काटन अधारे दोपी अपने प्रदेश के दिदर लगे ऐसे अलग लग सेटर पे फुल मिला करके फुल करके चर्चा करने का बड़ा लाग मिला है और निवेश को ने इसनल सिर्फ उत्सा और हम दिखाया मुझे इस बात की प्रसंदत आया कि यह जो हमने रिजनल समिट करने का जो नेड़े किया था उसके नेड़े के तति ही लोगों को बहुत आनक आया आम तोर पर बड़े-बड़े सहरों में लगने से और एक ही रिजनल समिट जो जैसे जबलपूर में हो गई है तो जबलपूर के निवेश के प्रस्ताव बंद भी हुए यह लगातार जारी में यहां पर भी इस ठाने इस तरफ में दो लोग रोज़गार के लिए इस्टी डाला चाहते हैं अलग शेक्तर में काम करना चाहते हैं उन रिजनल समिट पर चलते जलते के लिए यहां के लगाता प्रस्ताव जो मिलते रहें के उस पर भी ताम करेंगे एक अच्छी बात है कि इसनाल के बगदे बड़ पर सब्सक्राइक बद़ेर जिसके माद़र से बड़ी सब्भा होना रहा से कोल इंडस्टियों के सांचा हमारी पावर सेक्टर में अच्छे प्रस्ताओं मिलें लगपत 45,000 प्रोड के आगानी दूपने हमको कोल और सोलर से जड़े पावर प्रोजेक्ट पे अपने देवेस फाइनल किये हैं सांचा और अलग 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 लोगों ने प्रस्ताओं दी हैं पुल मिला करके जिस प्रकार का वाताओं बना है यह सभी सेक्टर के लिए उदावट के लिए मेडिकल सेक्टर मेडिकल सेक्टर में भी हमारे प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के प्रस्ताओं में मिले और हासिकल स प्राइवेट सेंटर के लिए बात आई है सब बिला करके सभी सेक्टर में समान उच है और घास करके ख़डान आदारी दुद्धोर पांडिंग आदा रहे उसमें भी पिंदल्स पे हमारे जो जो उपलगता है उसमें खरीच से लगा करके आईरें तक और एक तो हमको इस्टी प्रस्ताओं मिला उम्मिद करता हो कि सभी प्रस्ताओं के मात्यम से और ड्रोगिक निवेश का एक नया वातावन पूरे देश में मंद्धेश को लेकर के बनेगा और मंद्धेश जना कि उन इंद्रेस्टिल सेक्टर में मजबूत होगा बलकि और आगे जाएगा मेरी अप आपके वकारण से हमारा ये सेक्टर जो हमारी अपनी प्रतिबत दता है कि हम जबूलकुर्व और महापुर्शल के वेट में नए अनिवेश को भी लाएंगे और रोजगार के नए आउसरों प्रत कराएंगे जन्ताने जो हमें भरोसा किया है उस खराग उतरने के लिए आप सकता आवाने कोई मदब ने का इस देखें क्या है असोग लिलेंड में यहां के टिवेश कोलों के साथ इन्मिलु किया तो स्ट्रेट गोर्मेंट उसमें मदब गार है ये भरसरकार के जो आपस के गरार है उसमें और लेकर अच्छी बात ये भी है कि भविश्य में डिवेंस के सेक्टर में अलग-अलग प्रकार के उनके रक्षा के संसाधनिया जो उनकी जल्वते हो वह अगेपर्स भी बनेगे लेकिन उसके उसके जुड़ी भी बाकी लेंड जाओ उसको प्रेक्शन करना चाहत है ऐसे वोर की अलग सेक्टर के अधारिक नुक्ते भी उसके जो रोजगार करते होंगे और डेवलेटमेंट अधारिक्टी होंगे दोलों के काम तरुड़ी है अब पूर्प हो गहां जो जो बोजगास पर नहीं किया को शुटू नहीं हमने तो टेक्स टेट की बात की बात है और उससे आगे बड़ तरके आईटी की बात भी करना है हमारे मिंडल बहुत है तो मिंदल में भी किवल नापट लिगाने के जाए उसके प्रोड़क्ट टैया हो तो बुल मिला कर रोजगार पुरक जो जो इंड़स्टी प्री हो सकती है उसको प्रोच्सान देना और यह भी कह रहा है कि जो हमने अपनी गाइड लाइन जारी कि उस गाइड लाइन से हट कर लिगे भी को एक्षी इंड़स्टी ख़़ी हो तो सरकार उसको भी पद्धक्र बुल मिला करके रोजगार पुरक एक तरस से रोजगार फ्रेडली महरू बनना चाहिए तो यह उसी तरश्टी से हम उसको चलाए है वाज़ करें लिगे शक्ति कर लोग है या इसको लेकर कुछ नहीं है देखे समादूप से हम ना के वलिए बिलीजियस तुरिज्टर पे बात गम है बलकि जो आप आसपास का फारेश्ट का एरिया ने या हमारे है इनिटेज के आसपास के स्थान है सभी मो जोड़कर के दूज़कर के सभी सिर्टर का समादूप से हम आप में लगता क्या सारी है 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 क्या है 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 अबिधित करना लगा चोटी शोटी इंडेस्टी और आटी की इंडेस्टी आपकी जानज़री के आइटी इंडेस्टी के चाहिए जहां इन डेस्टी वह जह पारक्पट को जगा देंगे यही तो तरीका है कि उसमें पांचों लोगा जार लोगों रोजगार मिलेगा हरे एक वो चीछ इसके मार्टम से रोजगार दिल सकता है वो अम्डेला सरकार उपलग को तराने को तयार है पारक्पटर मुहान आदब सभी को संबोधित कर रहे थे सरसात अद्योगी कायों को लोकार पर और धूमी पूजण होगा 12,000 लोगों को इससे रोजगार मिले का उनका कहना है कि ये जो पॉनक्लेव हो रहा है इससे ना सर्फ जवलपुर बलकि जितने भी अलग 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 दमी यहां पर निवेश के लिए आएंगे उनको तो फाइदा हो गही साती रोजगार के अफसर उनके शेत्र में भी बढ सभी सेक्टर इसमें शामिल हैं जिनको लेकर ये फॉनक्लिप बलाए गया है साती दोक संखो स्टार्टप एवं रक्षा कपड़ा परिधान विशिशग्यों के साथ चर्चा भी होगी 300 सदिक क्रेता विक्रेता मेटिंग्स वन टुवन चर्चा और ये तमाम चीज़ें आन बड़ी खबरे तेसंदा